हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने YouTube channel high education zone में। मैं हूं राज दोस्तों। जैसे कि दोस्तों सभी को हमारी पीडीएफ का इंतजार था और वो इंतजार दोस्तों धीरे धीरे खत्म होता जा रहा है, क्योंकि दोस्तों 25 पार्ट तक की सीरीज हमने जो है अब अपलोड हमारी वेबसाइट HIGH EDUCATION ZONE पर कर दी है। और दोस्तों बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट से आपको ये दिया जा रहा है, क्योंकि बहुत सारे मैसेजेस ये भी आए थे कि पीडीएफ के आप कोई चार्ज ले सकते हो तो वो भी हम पे करने को तैयार हैं। लेकिन दोस्तों हमारी यूट्यूब पर ना तो कोई पेड कोर्स मिलेगा आपको, जो भी मिलेगा डाटा जितना भी मिलेगा वो बिल्कुल फ्री मिलेगा, ठीक है। और इसके बदले में दोस्तों आप इतना कर सकते हो, जो बीडीएफ पीडीएफ आप डाउनलोड करते हो, ठीक है, उसको सभी के साथ शेयर जरूर कर दें ताकि किसी न किसी की हेल्प होती रहे, ठीक है दोस्तों। तो पीडीएफ को डाउनलोड कैसे करना है वो आपको मैं बता देता हूं। इसके लिए दोस्तों लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, उस लिंक पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो हमारी वेबसाइट के मेन पेज पे आ जाओगे, जो हमारा पीडीएफ वाला है। इसके अंदर दोस्तों एक से बीस तक आपको गिनती मिल जाएगी, उसमें बीस पार्ट तो ये हो जाएंगे दोस्तों, और पांच पार्ट जो बाकी के हमने अपडेट किए हैं उसमें सर्वर डाउन है, जैसे ही दोस्तों हो जाएंगे वो भी आपको यहीं पर मिलेंगे, ठीक है। उसका कोई अलग से लिंक नहीं होगा, इसी लिंक से आपको सारे के सारे पार्ट जो है वो मिलेंगे। और दोस्तों डिस्ट्रिक्ट वाइज भी हमने अपलोड कर रखा है, वहां से भी आप जो है विस्तार से जानकारियां देख सकते हो, ठीक है। तो वो भी आप देखना चाहो तो यहाँ पे जाके देख सकते हो। जैसे कि दोस्तों ये आपको मिल जाएगा डिस्ट्रिक्ट वाइज जीके, ठीक है। डिस्ट्रिक्ट वाइज जीके के अंदर जाओगे तो दोस्तों अंबाला है, जितने भी जिले हैं वो दोस्तों हमने कुछ लगभग अपडेट कर रखे हैं, वहां से जाके आप देख सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों आप हमारे चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। और दोस्तों अगर पीडीएफ के साथ आप वीडियो देखते हो तो उसका बेनिफिट सिर्फ इतना ही है कि हम पीडीएफ के अंदर फिफ्टी क्वेश्चन अपडेट कर रहे हैं, लेकिन उस एक्सप्लेनेशन के जरिए जो है हम दो सौ क्वेश्चन उसके अंदर कवर कर लेते हैं, क्योंकि दोस्तों उससे मिलते जुलते क्वेश्चन और कवर हो जाते हैं और टू हंड्रेड क्वेश्चन दोस्तों हमारी एक वीडियो के अंदर कवर हो जाते हैं, ठीक है। तो वीडियो कम से कम एक बार जरूर देखें, फिर चाहे पीडीएफ की तरफ आप बढ़े, कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के पार्ट नंबर 65 के बारे में। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, एक छोटा सा लाइक जरूर कर दें। सबसे पहला क्वेश्चन, सोनसार जंगल के नाम से कौन से अभ्यारण्य को जाना जाता है? बात करें दोस्तों वन्य जीव अभ्यारण्य की, तो सोनसार जंगल और दोस्तों जो हमारा सुल्तानपुर पक्षी विहार है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बन चुके हैं। तो दोस्तों सोनसार जंगल जो है हमारा राइट ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन सी दोस्तों, सरस्वती वन्य जीव अभ्यारण्य को सोनसार जंगल के नाम से भी जाना जाता है, जो दोस्तों हमारे कैथल के अंदर स्थित है, ठीक है। तो वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन यहाँ से उठाया जाता है। और दोस्तों ये तीसरा बड़ा सबसे बड़ा वन्य जीव अभ्यारण्य है, तीसरे स्थान पर इसको लिया जाता है और जुलाई उन्नीस सौ अट्ठासी के अंदर दोस्तों इसको मान्यता दी गई थी, ठीक है दोस्तों। तो इसके अलावा मैंने बताया था आपको जो हमारा सुल्तानपुर पक्षी विहार गुरुग्राम के अंदर है, ठीक है। और नाइनटीन सेवेंटी टू के अंदर दोस्तों उसको जलीय पक्षी हेतु आरक्षित घोषित किया गया था। वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, जैसे उसको पक्षियों का स्वर्ग कह के पुकारा जाता है, हमने पिछली वीडियो में क्वेश्चन कवर किया था। और सबसे पहले इको पार्क भी जो है वहीं स्थापित है।
और साइबेरियन सारस के प्रवास के लिए सबसे ज्यादा फेमस सुल्तानपुर पक्षी विहार को जाना जाता है। कालेसर दोस्तों हमारा यमुनानगर के अंदर है, जो लाल जंगली मुर्गों के लिए काफी फेमस है। क्वेश्चन ऐसे पूछा जाता है, लाल जंगली मुर्गों के लिए कौन सा अभ्यारण्य फेमस है? तो कालेसर राष्ट्रीय उद्यान जो यमुनानगर के अंदर है। वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन दोस्तों वहां से भी उठाए जाते हैं। तो दोस्तों बढ़ लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य का बजट किसके नाम पेश किया जाता है? क्वेश्चन पूछा गया दोस्तों राज्य के बजट की, तो इसका सही जवाब जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा ये दोस्तों राज्यपाल के नाम। राज्य का जो बजट जो पेश किया जाता है वो राज्यपाल के नाम पेश किया जाता है। बढ़ लेते हैं दोस्तों थर्ड नंबर क्वेश्चन की तरफ। 1009 के थानेसर पर आक्रमण, जो दोस्तों थानेसर पर आक्रमण हुआ था उसकी यहाँ बात की गई है। जो थानेसर पर आक्रमण हुआ था तब वहां का शासक कौन था? तो दोस्तों वहां के शासक की बात की गई है 1009 की बात दोस्तों, ठीक है। 1009 के अंदर दोस्तों महमूद गजनवी ने आक्रमण किया था और दोस्तों वहां का शासक तो था वो जयपाल था दोस्तों, ठीक है। कौन था? जयपाल। और दोस्तों महमूद गजनवी जो था बिना लड़े ही वापिस चला गया था। फिर दोस्तों 1014 के अंदर फिर थानेसर पर पुनः हमला किया गया था, जिसमें दोस्तों जयपाल ने जो है महमूद गजनवी जो था, जो हमारा सॉरी महमूद गजनवी, उसको पराजित कर दिया था। और गजनवी ने थानेसर में भारी लूटपाट तथा चक्कर स्वामी की एक बहुत ज्यादा फेमस मूर्ति थी वो भी दोस्तों उसने वहां तोड़ दी थी। तो दोस्तों हरियाणा प्रदेश को जो है महमूद गजनवी जब आक्रमण करता था तो इसको एक रास्ते के रूप में यूज करता था। ये भी क्वेश्चन जो है एक बार एग्जाम में उठाया गया है, ठीक है। तो इसके साथ ही दोस्तों थानेसर कुरुक्षेत्र सहित सारे हरियाणा पर जो है इनका कब्जा हो गया था और यहाँ से भी कई बार क्वेश्चन उठाए गए हैं। बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, झाड़ू फिरी उपन्यास का कथनांक कैसा है? दोस्तों झाड़ू फिरी उपन्यास की दोस्तों बात की गई है, जो फूफा कुटनी और झाड़ू फिरी दोनों के दोनों उपन्यास है राजा राम शास्त्री द्वारा लिखे गए हैं और इसका सही जवाब जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा ये दोस्तों सामाजिक। झाड़ू फिरी उपन्यास का कथनांक कैसा है, एक टाइप से समाज की तरफ जो है जागरूक करने के लिए जो है ये बना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, नाथ परंपराओं के जोगियों द्वारा अपनी प्रार्थना के लिए प्रयोग किया जाने वाला वाद्य यंत्र। वाद्य यंत्र से रिलेटेड भी दोस्तों हमने अच्छी वीडियो अपलोड कर रखी है, तो इसका सही जवाब जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन सी दोस्तों, मंजीरा नृत्य जो है नाथ जो परंपरा थे जोगी जो यूज करते थे अपनी प्रार्थना के दौरान। बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिला मुख्य मुख्य न्यायाधीश है उनकी नियुक्ति जो है वो कौन करता है? तो दोस्तों मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति से रिलेटेड और राज्यपाल से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन बनते हैं अच्छे अच्छे सारे कवर कर लें, क्योंकि राज्यपाल से भी अच्छे क्वेश्चन आजकल पूछे जाने लगे हैं। तो दोस्तों इसका सही जवाब जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा बी, राज्यपाल। जिला मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है दोस्तों? राज्यपाल करता है। इसके अलावा दोस्तों राज्य में लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति भी कौन करता है? राज्यपाल ही करता है। राज्यपाल राज्य चुनाव आयोग के अध्यक्ष तथा सदस्यों की नियुक्ति करता है। दोस्तों राज्यपाल वित्त आयोग के अध्यक्ष है, सदस्य हैं, वहां की भी नियुक्ति करता है। और राज्यपाल को दोस्तों जैसे कि एक क्वेश्चन है, न्यायाधीशों की नियुक्ति भी करता है। और इसके अलावा दोस्तों जो बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटी होती है उनके उपकुलपति होते हैं, ठीक है, जो वाइस चांसलर वगैरह होते हैं, उनकी नियुक्ति भी राज्यपाल के द्वारा की जाती है। और एक क्वेश्चन दोस्तों राज्यपाल के पद से हटाने से पूछा जाता है, लेकिन दोस्तों संविधान के अंदर राज्यपाल को पद से हटाने का कोई ऐसा जो है वर्णन अभी तक नहीं किया गया है। तो दोस्तों ये क्वेश्चन भी अच्छा बनता है और पूछा गया है।
और दोस्तों राज्यपाल जो होता है वो एक सौ तिरपन अनुच्छेद के तहत संवैधानिक मुखिया होता है, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है। वो समस्त कार्यपालिक विधायक शक्तियां जितनी भी होती है वो राज्यपाल के अंदर निहित होती है और वह जो है राज्य का प्रथम नागरिक होता है। जैसे देश का प्रथम राष्ट्र नागरिक जो राष्ट्रपति होता है, वैसे ही दोस्तों राज्य का प्रथम नागरिक जो होता है वो राज्यपाल होता है। और राज्य सरकार के सभी कार्य जो किए जाते हैं दोस्तों वो राज्यपाल के नाम से और राज्यपाल की देखरेख में किए जाते हैं। तो दोस्तों वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन जो है यहाँ से उठाए जा सकते हैं। और दोस्तों राज्यपाल की नियुक्ति जो है प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। तो दोस्तों राज्यपाल से रिलेटेड दोस्त हमने जो लगभग क्वेश्चन बनते हैं वो कवर कर दिए हैं। तो दोस्तों बढ़ लेते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ और इसका दोस्तों कार्यकाल से रिलेटेड पांच वर्ष से जुड़ा हुआ क्वेश्चन भी पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में वृक्ष दिवस कब मनाया जाता है? वृक्ष दिवस की हम बात करें तो राइट ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा बी दोस्तों, पंद्रह जुलाई को हरियाणा में वृक्ष दिवस जो है वो मनाया जाता है। बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हर्षवर्धन ने हर्ष संवत की शुरुआत कब की थी? हर्ष संवत की दोस्तों हम बात करें तो राइट ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा सी दोस्तों, छह सौ छह ईस्वी के अंदर जो है हर्षवर्धन ने हर्ष संवत की शुरुआत जो है की थी। और हर्ष से रिलेटेड दोस्तों हमने बहुत सारे क्वेश्चन कवर कर दिए हैं, जैसे प्रभाकर वर्धन पांच सौ अस्सी में राजा बना था जो हर्षवर्धन के पिताजी का नाम था, ठीक है। और दोस्तों इससे रिलेटेड जो हमारे इनके भाई से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है जिनका नाम जो हमारा था प्रभाकर वर्धन और राज्यवर्धन इनके भाई का नाम था और सबसे छोटे पुत्र थे हर्षवर्धन। और दोस्तों इनकी माता का नाम यशोमती था। यशोमती तो मालवा देश के राजा की पुत्री थी। इंटरेस्टिंग क्वेश्चन वहां से भी उठाया जा सकता है। और इसके अलावा दोस्तों क्वेश्चन पूछा जाता है हर्षवर्धन ने कन्नौज को वर्धन वंश की कौन सी राजधानी बनाया? तो दूसरी राजधानी छह सौ छत्तीस ईस्वी के अंदर जो है हर्षवर्धन ने बनाया था। पार्ट नंबर अड़तीस दोस्तों, थर्टी एट नंबर पार्ट आप देख लें, उसमें सारे के सारे क्वेश्चन जो है वो हर्षवर्धन से रिलेटेड हमने कवर कर दिए हैं, ठीक है दोस्तों। तो वो क्वेश्चन उनमें से जो है लाजमी कुरुक्षेत्र और थानेसर और हर्षवर्धन से जुड़े पक्का एक या दो क्वेश्चन एग्जाम में देखने को आपको मिल जाएंगे। बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उन्नीसवीं शताब्दी का पहला स्वांग शीला सिठानी किसका था? तो दोस्तों उन्नीसवीं शताब्दी की हम बात करें तो राइट ऑप्शन जो रहेगा वो सी रहेगा दोस्तों। पंडित नेतराम के द्वारा जो है उन्नीसवीं शताब्दी का वो उपन्यास लिखा गया था। और उपन्यास से रिलेटेड वैसे भी दोस्तों हमने सारे के सारे उपन्यास जितने भी बनते हैं वो कवर कर रखे हैं। बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है हमारा रेवाड़ी में स्थित है। बात करें दोस्तों रेवाड़ी की तो राइट ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा दोस्तों डी, मोर एवं चिंकारा प्रजन के अंदर जो है वो हमारा जबुआ रेवाड़ी के अंदर है, ठीक है। किसके अंदर दोस्तों? जबुआ रेवाड़ी के अंदर। सिर्फ चिंकारा प्रजन के अंदर के अंदर पूछा जाए तो वो दोस्तों हमारा जो हो जाएगा वो केरू भिवानी के अंदर हो जाएगा, ठीक है। और मयूर एवं चिंकारा प्रजन के अंदर पूछा जाए तो वो दोस्तों हमारा जबुआ रेवाड़ी के अंदर हो जाएगा। एक दूसरे से मिलते हुए जुलते दो, दोस्तों ये क्वेश्चन है। बढ़ लेते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है हमारा पानीपत की कौन सी लड़ाई में जो बाबर थे उसको कलंदर की उपाधि धारण की थी? बाबर से रिलेटेड दोस्तों क्वेश्चन पूछा गया है पानीपत की लड़ाई से रिलेटेड, तो इसका सही जवाब जो रहेगा वो रहेगा दोस्तों ए हमारा, ठीक है। पानीपत की जो पहली लड़ाई हुई थी उसके अंदर जो है जो हर्षवर्धन थे उन्होंने जो है इसका जो कलंदर की उपाधि जो है वो धारण की थी। इसके अलावा दोस्तों पानीपत की पहली लड़ाई बीस अप्रैल पंद्रह सौ छब्बीस के अंदर हुई थी जिसमें इब्राहिम लोदी मारा गया था।
ठीक है, और ये पहली लड़ाई जो हुई थी दोस्तों, ठीक है, उसी के अंदर पहली बार पानीपत की प्रथम लड़ाई के अंदर जो है तोपखाने का प्रयोग किया गया था। और पानीपत की पहली लड़ाई के बाद बाबर ने जो है ये अभी हमने क्वेश्चन कवर किया था, कलंदर की उपाधि जो है वो धारण की थी। और इसी लड़ाई के बाद दोस्तों बाबर को कोहिनूर हीरा प्राप्त हुआ था। ठीक है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है पानीपत की कौन सी लड़ाई में बाबर को कोहिनूर हीरा प्राप्त हुआ था, तो वो पहली लड़ाई में हुआ था। और पानीपत की लड़ाई के बाद बाबर ने प्रत्येक अफगानी नागरिक को एक एक चांदी का सिक्का भी भेंट किया था। तो दोस्तों यहाँ से भी क्वेश्चन उठाया जा सकता है। और 17 मार्च 1727 को दोस्तों जो द्वितीय युद्ध से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है, जो सॉरी वो हमारा 26 है, 1526 और छप्पन और इकसठ दोस्तों, ठीक है, ये तीन ही बनती है पानीपत का प्रथम युद्ध, द्वितीय युद्ध और तृतीय युद्ध, ठीक है। और पानीपत की दूसरी लड़ाई की बात करें तो हमारे 26 जनवरी पंद्रह सौ छप्पन को हुई थी, ठीक है। और इससे रिलेटेड दोस्तों क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछे भी जा चुके हैं, ठीक है। पानीपत की लड़ाई से रिलेटेड दोस्तों और हमारे जो हर्षवर्धन है उनसे रिलेटेड एग्जाम में ज्यादा बार क्वेश्चन देखे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, ककरोई माइक्रो माइक्रो जल विद्युत परियोजना किस नहर पर बनी हुई है? नहर से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है, तो इसका सही जवाब जो रहेगा वो रहेगा दोस्तों ऑप्शन हमारा डी, पश्चिमी यमुना नहर। ककरोई माइक्रो जल विद्युत परियोजना किस नहर पर बनी हुई है? ये बनी हुई दोस्तों पश्चिमी यमुना नहर, ताजेवाला नामक स्थान से जो है निकाली गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, विधानसभा के पहले स्तर तथा प्रत्येक वर्ष के पहले स्तर को कौन संबोधित करता है? दोस्तों दोस्तों संबोधित की बात करें तो राइट ऑप्शन सी रहेगा, राज्यपाल जो है इनको संबोधित करता है। बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हांसी का किला किस शताब्दी से है? हांसी के किले की दोस्तों बात की गई है तो राइट ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा दोस्तों सी, बारहवीं शताब्दी से, ठीक है। बारहवीं शताब्दी के अंदर ही हांसी के किले का निर्माण पृथ्वीराज चौहान के द्वारा जो है करवाया गया था। वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन उठाया जाता है। और दोस्तों उसके बाद राजा अनंगपाल के दुपुत्र ने इस किले को तलवार निर्माण की फैक्ट्री भी यहाँ पर लगाई थी और इसको दोस्तों आसीगढ़ के नाम से भी जाना जाता है। और हांसी की बात करें तो मिठाई जिसमें पेड़ा प्रसिद्ध है हांसी का, वहां से क्वेश्चन पूछा जाता है। और दोस्तों हिसार के को जिसको स्टील सिटी और मैग्नेट सिटी के नाम से जाना जाता है, जिंदल पाइप फैक्ट्री है दोस्तों जहां लोहे के गार्डर का निर्माण किया जाता है। वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन कई बार उठाया जा सकता है। और दोस्तों कृषि विश्वविद्यालय जिसकी स्थापना 1970 के अंदर की गई थी, ठीक है, चौधरी चरण सिंह से रिलेटेड, वो भी क्वेश्चन अच्छा बनता है। चार गेट दोस्तों हिसार के बहुत फेमस हैं, Nagauri gate, Mori gate, Delhi gate और तलाकी गेट। तो जो हमारे शेर शाह है उनकी जन्मस्थली भी दोस्तों हिसार से जुड़ी हुई बताई जाती है। तेरह सौ चौवन में दोस्तों तुगलक वंश के जो सुल्तान थे हमारे फिरोज शाह तुगलक, उन्होंने एक दुर्ग के रूप में हिसार की स्थापना की थी जिसको हिसार फिरोजा के नाम से जाना जाता है। और फारसी भाषा में दोस्तों हिसार का अर्थ होता है किला, ठीक है, क्या कहते हैं, किला इसको कहा जाता है। तो वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन इतने दोस्तों हिसार से भी हमारी बन जाते हैं। बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बालू के टीले की खुदाई का कार्य कब शुरू हुआ? बालू के टीले की दोस्तों खुदाई के कार्य की हम बात करें तो राइट ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा दोस्तों 1978 और 1970।
नाइन के अंदर दोस्तों ये काम कंप्लीट किया गया था और 1978 के अंदर जो है ये कार्य शुरू किया गया था। कैथल से रिलेटेड जुड़ा हुआ ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महेंद्रगढ़ जिले से जुड़ा हुआ वह सांस्कृतिक स्थल माना जाता है। तो महेंद्रगढ़ की बात करें तो ये सारे के सारे दोस्तों एक टाइप से सांस्कृतिक स्थल हमारे हो जाते हैं। डोसी की पहाड़ी है, जल महल है, चार गुंबद है दोस्तों। जल महल जिसका निर्माण शाह कुली खां के द्वारा जल महल का निर्माण करवाया गया था, वो भी क्वेश्चन अच्छा बनता है, ठीक है। तो बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है हमारा वह प्रसिद्ध स्मारक जो उन्नीस सौ बासठ के भारत चीन युद्ध में लड़ा जुड़ा हुआ है, ठीक है दोस्तों। जो भारत चीन का युद्ध हुआ था उससे एक जो हमारा स्मारक है वो जुड़ा हुआ है हरियाणा के अंदर। तो राइट ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा दोस्तों इसका सी रहेगा रेवाड़ी के अंदर दोस्तों रेजांगला एक स्मारक है और बहुत ज्यादा फेमस है, उससे रिलेटेड ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो रेवाड़ी इसका हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा। बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा प्रसिद्ध स्थल दौलतपुर जहां से मिट्टी की मोहरें प्राप्त हुई है। दोस्तों मोहरों से रिलेटेड भी अच्छे क्वेश्चन हमने कवर कर रखे हैं वैसे तो, तो इसका सही जवाब जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा दोस्तों बी कुरुक्षेत्र के अंदर, ठीक है। दौलतपुर कहाँ स्थित है? कुरुक्षेत्र के अंदर, जहां मिट्टी की मोहरें, ठीक है, मिट्टी की मोहरें से रिलेटेड और रामायण श्लोकित फलक से रिलेटेड जो नसार खेड़ा भिवानी से मिला है, और लगभग दोस्तों सिक्के डालने के सांचे जो मिले हैं वो खोखरा कोट रोहतक से मिले हैं, और बहुत सारे सिक्के दोस्तों हमारे जो गुप्तकालीन मिले हैं वो मिताथल भिवानी से मिले हैं। ये क्वेश्चन दोस्तों कई बार एग्जाम में पूछे भी जा चुके हैं। बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। भिवानी में स्थित श्याम सरोवर का निर्माण किसने करवाया था? श्याम सरोवर की दोस्तों हम बात करें तो राइट ऑप्शन जो रहेगा वो ए रहेगा, सेठ सीताराम ने जो है भिवानी में स्थित श्याम सरोवर है उसका निर्माण करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, पंजोखेड़ा नामक स्थान पर कौन से मेले का आयोजन किया जाता है? पंजोखेड़ा की दोस्तों हम बात करें तो मेले से रिलेटेड जो है हमने कई वीडियो अपलोड कर रखी है, ठीक है, वो वीडियो आपने नहीं देखी जरूर देख लें। और इसका सही जवाब जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा डी दोस्तों, तीज का मेला जो है पंजोखेड़ा के अंदर लगता है। तो दोस्तों इसके अलावा मेले की हम बात करें तो एक नवरात्रि का मेला दोस्तों हिसार के अंदर लगता है। होडल दोस्तों जहां सती का मेला बहुत ज्यादा फेमस है वो लगता है। एक दोस्तों हमारा क्वेश्चन पूछा जाता है फरीदाबाद से कनुआ का मेला जुड़ा हुआ, वेरी इंटरेस्टिंग। और इसके अलावा दोस्तों हमारा बाबा खेड़ेवाला का मेला जो भिवानी के अंदर लगता है, मूंगीपा का मेला जो भिवानी के अंदर लगता है, ठीक है। और एक दोस्तों सती का मेला जो है भिवानी के खरक कला में भी लगता है, वहां से भी क्वेश्चन कई बार उठाया जाता है। रक्षाबंधन का मेला भी दोस्तों पंचवटी पलवल से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसके अलावा दोस्तों अटकेश्वर और जो हमारा भूतेश्वर मंदिर है यहाँ पर भी एक मेला लगता है जो जींद के अंदर है। बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। मोहनजोदड़ो की बहन किस स्थल को कहा जाता है? मोहनजोदड़ो की बात करें तो सबसे पहले खुदाई के कार्य में मोहनजोदड़ो ही प्राप्त हुआ था। उसके बाद दोस्तों हमारा राइट ऑप्शन जो रहेगा वो रहेगा सी दोस्तों, राखी गढ़ी, ठीक है। मोहनजोदड़ो की बहन के नाम से किसे जाना जाता है? राखी गढ़ी को जाना जाता है। बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, जब तीसरी बार राष्ट्रपति शासन लगा तो उस समय हरियाणा के जो राज्यपाल थे वो कौन थे? तो तीसरी बार राष्ट्र राष्ट्रपति जो शासन लगा था तो इसका सही जवाब जो रहेगा वो रहेगा दोस्तों ऑप्शन हमारा डी, जो धनिक लाल मंडल थे वो तीसरी बार जब राष्ट्रपति शासन लगा था तो उस टाइम हरियाणा के राज्यपाल थे। दोस्तों तीन बार हरियाणा के अंदर जो है राष्ट्रपति शासन लग चुका है, ठीक है। और इसके अंदर दोस्तों एक डेट से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछा जाता है। जो पहली बार राष्ट्रपति शासन लगा था तो वो दोस्तों इक्कीस नवंबर उन्नीस को लगा था। दूसरी बार जो राष्ट्रपति शासन लगा था वो 30 अप्रैल 1977 को लगा था। और दोस्तों तीसरी बार राष्ट्रपति शासन की बात करें तो 6 अप्रैल 19 जो हमारा एट नाइन्टी टू है उसके दौरान लगा था। और उस उस टाइम दोस्तों राष्ट्रपति थे सी आर वेंकटरमन और दोस्तों उस टाइम प्रधानमंत्री थे पीवी नरसिम्हा राव। तो यहाँ से भी हो सकता है क्वेश्चन पूछ लिया जाए। और इसी के दौरान दोस्तों जो हमारे हरियाणा के राज्यपाल थे वो धनिक लाल मंडल थे। बढ़ लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हरियाणा में पहली बार जो राष्ट्रपति शासन कब लागू हुआ, तो इसमें हम कवर कर चुके हैं। 21 नवंबर उन्नीस को जो है हरियाणा में पहली बार राष्ट्रपति शासन लगा था। और उस टाइम जो हमारे राज्यपाल थे वो वीरेंद्र नारायण चक्रवर्ती थे, ठीक है। और सबसे लंबे समय तक का जो है ये लगा रहा था, ठीक है। उस टाइम प्रधानमंत्री थे वो हमारे इंदिरा गांधी जी थे और दोस्तों देश के राष्ट्रपति थे डॉक्टर जाकिर हुसैन, ठीक है। तो ये हो जाता है दोस्तों हमारा राष्ट्रपति शासन से जुड़ा हुआ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। सभी नदियां मेवात की पहाड़ियों से बहती है सिवाय, मेवात की पहाड़ियों से एक नदी नहीं बहती, बाकी सभी बहती है, ये क्वेश्चन इसमें पूछा गया है। तो इसका सही जवाब जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा बी दोस्तों, टांगड़ी। टांगड़ी जो हमारी मोरनी पहाड़ी पंचकूला से रिलेटेड क्वेश्चन बन जाता है, लेकिन ये जो है हमारी अरावली नदियां पूछी गई तो अरावली पर्वत श्रेणी से ये नदियां नहीं निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, वह प्रसिद्ध जिला जब वह अस्तित्व में आया तो वहां पर बहुतायत लघु व ग्रामीण उद्योग थे। एक ऐसा जिला दोस्तों जब वो उजागर हुआ तो वहां पर बहुत सारे छोटे छोटे उद्योग पहले से विकसित थे। तो इसका सही जवाब जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन हमारा दोस्तों बी, भिवानी के अंदर जो है पहले से ही बहुत छोटे छोटे उद्योग जो है वो अल्प मात्रा में विकसित थे। दोस्तों आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन जो रहेगा वो रहेगा भगवानपुर स्थल है। एक भगवानपुर स्थल दोस्तों जो हमारे कुरुक्षेत्र के अंदर है। तो दोस्तों भगवानपुर नाम से एक टीला भी है और भगवानपुर नाम से एक गांव भी है और भव्य स्थल वैसे ही हो जाता है। तो इसका सही जवाब जो रहेगा वो ऑप्शन हमारा डी रहेगा, उपरोक्त सभी, ठीक है। भगवानपुर स्थल जो है वो हमारा एक गांव भी है, एक टीला भी है और एक दोस्तों भव्य स्थल भी है। तो ये दोस्तों आज के हमारे थे मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन। कल की वीडियो से ले लेते हैं दोस्तों एक छोटा सा सेल्फ टेस्ट, कितने क्वेश्चन आपके तैयार हो चुके हैं। तो पहला क्वेश्चन दोस्तों हमारा है, हरियाणा में मिली सभी मूर्तियों में से सबसे पुरानी मूर्ति कौन सी है? सबसे पुरानी मूर्ति है जो दोस्तों आपको कमेंट बॉक्स में बतानी है। जैन की मूर्ति, शिव की मूर्ति, सूर्य की मूर्ति या यक्ष यक्षिणियों की मूर्ति। Second number, two number question है हमारा, हरियाणा की गया नगरी किस तीर्थ को कहा जाता है? गया नगरी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है, बताना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा third number, Gandhi memorial hall कहाँ स्थित है? गांधी मेमोरियल हॉल की दोस्तों बात की गई है, झज्जर, करनाल, फरीदाबाद या अंबाला के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों फोर्थ नंबर, महाराजा तेज सिंह महल किस चित्रकारी का एक अच्छा उदाहरण है? बौद्ध चित्रकारी, राजपूत चित्रकारी, शंभू चित्रकारी या गौड़ीय चित्रकारी। फाइव नंबर क्वेश्चन दोस्तों, वाईएमसीए विश्वविद्यालय की बात की गई है, कहां स्थित है? वाईएमसीए विश्वविद्यालय। वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन दोस्तों, जहां लिंगिया विश्वविद्यालय है वहीं पर वाईएमसीए विश्वविद्यालय है। और सिक्स नंबर क्वेश्चन है, बेटियों से ध्वजारोपण किस योजना के तहत करवाया गया? तो दोस्तों बेटियों के ध्वजारोपण से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे लाडली योजना 20 अगस्त 2015 को, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, आपकी बेटी हमारी बेटी, मोनिका जो हमने ट्रिक बनाई थी 8 मार्च 2015 से रिलेटेड, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी दोस्तों हम कवर कर चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों हमारा है, एट नंबर, यादवेंद्र गार्डन का निर्माण किसने करवाया था? तो ये भी दोस्तों आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। ये थे दोस्तों आज के हमारे कुछ मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन। पीडीएफ सभी के सभी जो है डाउनलोड कर लें, सारे के सारे पार्ट आपको जल्द ही मिल जाएंगे। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक नमस्कार, जय हरियाणा, जय भारत।